नमस्कार, मैं धीरज सिंह राजपूत एक बार फिर नया वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ, जिसमें हम कुछ और सीखने वाले हैं कि हम हमारे कार्ड को ब्लॉक कैसे करें। ब्लॉक करने के कई कारण हो सकते हैं, कार्ड खो जाना या फिर कार्ड चोरी हो जाना, कार्ड टूट जाना, इसके कई कारण हो सकते हैं। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि Standard Chartered Bank के credit card को हम ब्लॉक कैसे करें। आज वही है, इस सारी बातें आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बने रहिए इस वीडियो मेरे साथ अंत तक।
तो हम स्टार्ट करते हैं हम Standard Chartered Bank की एप्लीकेशन, जो कि एससी मोबाइल बैंक के नाम से है, उसे हम ओपन करेंगे। तो इसका फ्रंट फेस ये होता है। फ्रंट फेस पे जाके हम नेक्स्ट स्टेप पे जो प्रोसीड होके पहुंचेगा वो है यहाँ पर लॉगिन पेज, जिस पे हमें लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करते ही जो भी हमारा पासवर्ड या फिंगरप्रिंट जो भी हमें बनाया है वो क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम इसे लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करते ही यहाँ पर हमारे सामने देखिए मेरा ये प्रोसीड होना स्टार्ट हो गया है और फिर ये होम पेज पे पहुँचेगा। तो ये लोड हो रहा है। लोड होते टाइम यह इस तरीके से होता है और फिर ये लोड होके नेक्स्ट स्टेप पे जाएगा, जहाँ पर हमें हमारा कार्ड नंबर सबसे फ्रंट में दिखाई देगा। इसमें हमें जाना है सबसे राइट साइड पे थ्री लाइन जो ऊपर ही ऊपर है उन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे सामने ये सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, जिसमें हमें जाना है नीचे से थर्ड नंबर वाले पे हेल्प एंड सर्विस। तो मैं हेल्प और सर्विस, हेल्प एंड सर्विस पे क्लिक करने वाला हूँ और क्लिक करते ही ये नेक्स्ट स्टेप के लिए प्रोसीड होगा। तो चलो मैं स्टार्ट कर हेल्प एंड सर्विस पे क्लिक करता हूँ और ये नेक्स्ट स्टेप के लिए लोड होना स्टार्ट हो गया। लोड होते ही ये हमारे पास कुछ ऑप्शन हैं जो ओपन होंगे। इसमें हमें जाना है फिर रिपोर्ट लॉस्ट और स्टोलन कार्ड, जो कि पहले नंबर पे, उस पर मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करते ही इस तरीके से लोड होना स्टार्ट होगा और ये नेक्स्ट स्टेप के लिए जाएगा। तो देखिए मेरा वो लोड हो जाए, फिर उसके बाद मैं बताता हूँ कि यहाँ पर हमें जाना है एरो वाले बटन पे, जो स्टोर जो सर्च के ऑप्शन के ऊपर सामने जो है उस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये सारे ऑप्शन मेरे सामने आ जाएंगे। I have lost my card, अगर मैंने मेरा कार्ड खो दिया है तो उसको सेलेक्ट करो। माई कार्ड गॉट स्टोलन, टूट गया तो इसके लिए सेलेक्ट करो। और my card is capture by ATM, ATM के अंदर रह गया है तो उसके लिए ये थर्ड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर इनमें से जो भी आपका जो हुआ है उसके लिए वो आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा कि आप कौन से वाले कार्ड को अपने बंद कराना चाहते हैं। वो उसमें आप डेबिट कार्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं और एक से ज़्यादा credit card है तो credit card को भी सेलेक्ट करते हैं। मैं इसमें जाऊंगा, अपने credit card को सेलेक्ट करूंगा और credit card को सेलेक्ट करने के बाद इसमें हमारे ऑप्शन ओपन हो जाएगा नेक्स्ट। नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा तो ये सेकंड स्टेप पे जाएगा। तो दूसरे स्टेप पे जाके अपन को कंफर्म करना है। कंफर्म करते ही कुछ टाइम में आपका credit card बंद हो जाएगा।
इस तरीके से हम अपने credit card को बंद करवा सकते हैं। मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना।